मैं गाया जहां भी बस तेरी याद थी, जो मेरे साथ थी, मुझको तड़पाती रुलाती, सबसे प्यारी तेरी सूरत, प्यार है बस तेरा प्यार ही। माँ तुझे सलाम, माँ तुझे सलाम।
अरे आप सबको वो बचपन में सुनाई गई कहानी तो याद है ना, कछुए और खरगोश वाली कहानी, जिसमें बताया गया था कि तेज भागने से ज्यादा जरूरी है लगातार भागते रहना या लगातार चलते रहना। तो भारत का चंद्रयान तीन भी कछुआ है जो तेज नहीं भागता लेकिन लगातार भागता रहता है और अंत में जीत उसी की होती है। बीती चौदह जुलाई को चंद्रयान ने भी इसी रास्ते पर उड़ान शुरू की। एक ओर जहां रूस और अमेरिका ने केवल चार दिनों में चांद पर कदम रख दिए थे, वहीं भारत के चंद्रयान को चांद तक की दूरी तीन लाख चौरासी हजार किलोमीटर तय करने में बयालीस दिनों का समय लग जाएगा। अब हम सबकी उम्मीद और ये दुआ है कि ये मिशन सफल हो जाए। अगर ऐसा हो जाता है तो भारत अमेरिका, रूस और चीन के बाद चौथा ऐसा देश होगा जिसने ये कारनामा कर दिखाया। मगर अब हम सबके मन में एक सवाल उठता है कि चंद्रयान तीन को चांद तक पहुंचने में इतना लंबा समय क्यों लगेगा? तो सुनिए, भारत के अंतरिक्ष वैज्ञानिक इसका जवाब यूं देते हैं। किसी रॉकेट की स्पीड कितनी होगी ये उसकी डिजाइन और फ्यूल पर निर्भर करता है। जैसे कि अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा ने अपोलो ग्यारह मिशन के लिए सैटर्न फाइव रॉकेट का उपयोग किया था और ये अब तक का सबसे अधिक कैपेसिटी वाला रॉकेट था। इसने हर घंटे उनतालीस हजार किलोमीटर की दूरी तय की थी और इसकी तुलना में देखें तो चंद्रयान तीन पर केवल छह सौ पंद्रह करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। चंद्रयान तीन के लिए एल वी एम तीन रॉकेट का इस्तेमाल किया गया है। ये रॉकेट कम ईंधन खर्च करता है। इसरो चीफ ने ये भी बताया है कि चंद्रयान को चांद तक पहुंचने में केवल पांच दिन लगेंगे, बाकी सैंतीस दिनों ये पृथ्वी और चांद के चक्कर लगाता रहेगा और आगे बढ़ने के लिए ग्रेविटेशनल फोर्स का इस्तेमाल करेगा। और अगर इस तरह देखा जाए तो ये बयालीस दिनों का सफर केवल चांद तक पहुंचने का नहीं है, बल्कि चांद के चक्कर लगाने का भी है। और जब ये चांद के साउथ पोल पर लैंड करेगा तब उससे एक rover यानी रोबोट निकलेगा जो मिनरल्स और पानी की खोज भी करेगा। और तब ये बात समझने में हमें मदद मिलेगी कि हम वहां कॉलोनियां बना सकते हैं या नहीं, यानी कि चांद पर बसने का ख्वाब देखा जा सकता है।
या नहीं। अगर ऐसा निकला कि चांद पर घर बनाया जा सकता है तो कोई आशिक या प्रेमी चांद को तोड़ कर लाने की जगह अपना घर बसाने का वादा कर सकता है।